हेलो प्यारे बच्चों, चलो आज हम worksheet number 19 class 7th उड़ान की स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये चैप्टर बेस्ड है इन्वेंशन ऑफ वीटा वोंक। तो यहाँ सबसे पहले हम गिवन इंस्ट्रक्शंस को पढ़ते हैं by using the word bank of collective nouns. Collective noun क्या होता है बच्चे? जैसे कलेक्शन, इसका नाम से ही क्लियर uh, है, collective means collection of things, ठीक है। कलेक्टिव नाउन जो एक ग्रुप होता है ना, जैसे क्लास, क्लास है जैसे स्टूडेंट्स का ग्रुप है ना, टीम जैसे टीम है प्लेयर्स का ग्रुप, तो ये होते हैं collective nouns. Rewrite each sentence to replace the plural noun in the sentence with a collective noun. अब सबसे पहले हम बात करते हैं the players celebrate their winning games with pizza and ice cream. तो यहाँ पे प्लेयर्स का कलेक्टिव नाउन क्या बनेगा? Team. The team celebrates its winning games with pizza and ice cream. तो जो हमें डार्क वर्ड दिए हुए हैं, हमें इन सब के क्या करने हैं? कलेक्टिव नाउन चेंज करने हैं। सोल्जर्स, सोल्जर्स के लिए आप क्या यूज करेंगे? आर्मी, ठीक है, सेम रहेगा आर्मी। अब आर्मी सिंगुलर हो गया तो नीड का नीड्स बन जाएगा, ठीक है। थर्ड है पीपल। पीपल को क्या कहेंगे? Audience. The people watching the show, तो शो को जो वॉच कर रहे हैं उनको ऑडियंस बोलते हैं। तो यहाँ ऑडियंस क्या करेंगे हम, इसको रिप्लेस कर देंगे पीपल को। अब है the students hope that there will be no homework tonight. तो द स्टूडेंट्स होप, अब यहाँ पे स्टूडेंट्स की बजाय हम स्टूडेंट्स को क्या करेंगे, the class hopes, H O P E S हो जाएगा, ठीक है। तो ये नेक्स्ट है आपका द म्यूजिशियंस। अब म्यूजिशियंस क्या होता है? म्यूजिशियंस को बोलते हैं band. The band enjoys performing for its fans. तो देखो जब हम सिंगुलर यूज करते हैं तो आपको पता है सिंगुलर के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम क्या यूज करते हैं, एस या ई एस यूज करते हैं। And in the same way हमने यहाँ पे म्यूजिशियंस की बजाय बैंड का यूज किया तो इंजॉय का इंजॉयज हो जाएगा, ठीक है। अब people who work for big business corporation, हम पीपल को यहाँ चेंज करेंगे द कॉरपोरेशन से। अब नेक्स्ट है the birds fly to the next tree. Birds, birds को क्या बोलोगे? फ्लॉक, ठीक है। बर्ड्स के ग्रुप को क्या बोलते हैं? फ्लॉक। <coughs> नेक्स्ट है आपका the wolves work together. Wolves pack, P A C K. आप ना लिस्ट निकालना, लिस्ट ऑफ कलेक्टिव नाउन्स, तो आपको ये सारे के सारे कलेक्टिव नाउन्स की लिस्ट वहां मिल जाएगी, किसको क्या बोलते हैं। अब नेक्स्ट है आपका गर्ल्स स्काउट्स। अब गर्ल्स स्काउट्स के ग्रुप को बोलेंगे troop, T R double O P, ठीक है।
और लास्ट है आपका the people who live in the city means the public who lives in the city, ठीक है। तो यहाँ ऐसे आप कलेक्टिव नाउन को रिप्लेस कर देंगे गिवन एक्सरसाइज के अकॉर्डिंग। अब हम बात करते हैं worksheet नंबर ट्वेंटी की। ट्वेंटी जो worksheet है ये है पंचुएशन मार्क्स पे। अब देखो सबसे पहले फुल स्टॉप होता है, कोमा होता है, सेमी कॉलन होता है, क्वेश्चन मार्क होता है, सेमी कॉलन में ऊपर एक डॉट होता है, नीचे कोमा होता है, ठीक है, क्वेश्चन मार्क होता है, एपोस्ट्रोफे होता है, कॉलन, कॉट, कॉटेड वर्ड को हम इन्वर्टेड कोमाज में लिखते हैं उसको कॉट बोलते हैं, ठीक है। डबल कॉट्स होती है जहाँ हम स्टार्ट भी करते हैं और एंड भी करते हैं, मीन्स उसको क्लोज भी करते हैं। हाई हाइफन होता है, साइन ऑफ एक्सक्लामेशन होता है, ellipsis, brackets, asterisks, slash, square brackets, ये कुछ इसमें स्क्वायर ब्रैकेट्स वगैरह जो है हमारे बहुत कम यूज़ में होते हैं। तो आप एक बार अच्छे से जो है रीड आउट कर लेंगे कि हमारे जो पंचुएशन मार्क्स हैं वो कौन-कौन से होते हैं और हमें इनको पंचुएशन मार्क्स को कहाँ-कहाँ यूज़ करना है, आपको इनके यूजेस भी आने चाहिए, ठीक है। अब जैसे आपकी जो एक्सरसाइज है, आप ये एक्सरसाइज खुद से करने की कोशिश करेंगे यहाँ कि पंचुएशन मार्क्स कहाँ कहाँ यूज होंगे। जैसे एक मैं आपके लिए करके दिखा देती हूँ यहाँ, अ, इस वाली एक्सरसाइज में Ram, Meera and Shyam are good friends. तो देखो जैसे कि हम स्टार्ट करते हैं, राम आर कैपिटल आ जाएगा, फिर कोमा, फिर मीरा एम कैपिटल आ जाएगा, मीरा एंड लगा हुआ है, एंड श्याम, श्याम का एस कैपिटल आ जाएगा, ठीक है, आर गुड फ्रेंड्स और फिर फुल स्टॉप आ जाएगा एंड में। तो ऐसे ही आप इस पूरी की पूरी एक्सरसाइज को, अ, कंप्लीट कर लेंगे। जहाँ how do you do, इसके बाद देखो बाकी सब तो ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन मार्क नहीं है सेकंड में, तो आप क्या करेंगे, क्वेश्चन मार्क प्लेस कर देंगे। What a pleasant surprise, इसमें क्या करेंगे, साइन ऑफ एक्सक्लामेशन, क्योंकि एक सरप्राइज आश्चर्य का भाव दिखा रहा है ना। तो ऐसे ही आप इन सबको क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे एक्सरसाइज को अपने, अ, खुद की नॉलेज के बेसिस पे, क्योंकि ये इतना ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं है और बेसिक है ये रूल जो आप सबको आना चाहिए। तो अब हम बात करते हैं एक्टिविटी नंबर सेकंड की। देखो कंजंक्शंस दे रखे हैं यहाँ पे आपको, है ना, एंड बट, ये जो आपके कंजंक्शंस गिवन है यहाँ, अ, हम्म, यहाँ ये लिस्ट देखो, ये वाली लिस्ट, अ, एंड बट और, ठीक है। अब and use to join words, phrases, sentences of the same ideas, उनको हम किससे जोड़ते हैं, एंड से। सेकंड है but use to join opposite words, ideas, opposite word और आइडियाज को बट से। और is use to show options और चॉइस को हम किससे यूज करते हैं, शो करते हैं, और से। तो आप ऐसे ही जैसे एग्जांपल लेते हैं हम यहाँ पे, I have a pen, ठीक है, तो I have a pencil, हमने ज्वाइन किया एंड से I have a pen and a pencil. अब यहाँ दिया हुआ है I love games, I love yoga, I love games and yoga, हमने ज्वाइन कर दिया। She is a talented, she is jobless, she is talented but jobless. देखो टैलेंट तो है उसमें पर फिर भी उसके पास जॉब नहीं है, तो अपोजिट आइडियाज़ को हमने किससे ज्वाइन किया है, बट से, ठीक है। अब नेक्स्ट है he likes tea, he likes coffee. Tea और कॉफ़ी दोनों का क्या हो गया यहाँ पे, अलग अलग डिफरेंट आइडियाज़ हो गए। He likes T और ए कॉफ़ी, गॉट it. तो हमने ऐसे ही क्या करना है, ये पूरी की पूरी जो एक्सरसाइज है आप इसको क्या करेंगे, ऐसे ही सॉल्व करेंगे। हम रोटेट करते हैं नेक्स्ट पेज को। अ, अब देखो, अ, सबसे यहाँ फर्स्ट में हम लेके चलते हैं, यहाँ हमारा जो आ जाता है, हम्म, ये I was absent yesterday, I was not well, क्योंकि वो मैं ठीक नहीं था, तो हमने किससे यूज़ किया उसको, because से हमने जोड़ा है। Because का यूज़ कहाँ होता है, यूज़ टू गिव रीज़न, कारण बताने के लिए, ठीक है। सेकंड है आपका, नेक्स्ट है आपका यहाँ जो है ये if, if का यूज़ होता है कंडीशन को शो करने के लिए। अब यहाँ लास्ट सेंटेंस देखो, anybody, anyone calls tell them I am not at home. तो यहाँ हमने इफ से ज्वाइन किया है, if anyone calls tell them I am not at, tell them that I am not at home, ठीक है। सो, सो का यूज, यूज होता है to show the results, results दिखाने के लिए। It started raining, our match was cancelled. It started raining so our match was cancelled, हमने बनाया है यहाँ पे। अब नेक्स्ट है आफ्टर। आफ्टर का यूज होता है use for order sequence. You can call after he stops, ठीक है, हमने यहाँ फ्रेम किया है। नेक्स्ट है अनलेस। अनलेस का यूज कहाँ होता है? अनलेस का यूज होगा use in negative sense for an action. जैसे कि यहाँ लास्ट से हम बात करते हैं, he will not go unless he will complete his homework. जो ये गिवन हमारे टू सेंटेंसेस हैं, इनको हमें ज्वाइन करना, एक ही कंजक्शन का यूज करके एक ही सेंटेंस में रिफ्रेम करना है। अब अनटिल, नेक्स्ट आ जाता है अनटिल। अनटिल का यूज कहाँ होता है? Until is used in negative sense for period of time. जैसे, अ, लास्ट में अब बात करते हैं यहाँ, he will stay here it's five PM, he will stay here until it's five P M, got it. अब उसके बाद है नेक्स्ट है हमारा बोथ एंड। ये एक पेयर की तरह इसने यूज किया है। Reena is a good dancer, Seema is a good dancer, both Reena and Seema are a good dancers, ठीक है। अब नेक्स्ट है इधर और, <coughs> Ram is captain, Shyam is captain, इधर राम और श्याम is captain, ये आपका यहाँ हमने फ्रेम कर दिया है। तो इस तरह से आप जो है सारे एग्जाम्पल्स को पढ़ के, गिवन एग्जाम्पल्स को पढ़ के इस एक्सरसाइज को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अब हम नेक्स्ट पे बात करते हैं और यहाँ हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं। हम्म, नीदर नोर, देखो यहाँ एक और बात आपको ध्यान रखनी है, ईदर के साथ और, E I T H E R, either के साथ तो हमेशा लगता है और, ये पेयर की तरह यूज होते हैं, और नीदर के साथ क्या लगता है, नोर, एन ओ आर। ये नीदर नोर तो होता है नेगेटिव सेंस में यूज, और ईदर और होता है पॉजिटिव सेंस में यूज, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि ये ऐसे पेयर में होंगे और नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों अलग-अलग सेंस को डिस्क्राइब करते हैं। अब यहाँ आ जाते हैं हम नीदर नोर को पढ़ते हैं, use to connect negative sentence. अब लास्ट में देखो, Ram is not good at studies, Shyam is not good at, at studies. तो neither Ram nor Shyam is good at studies, दोनों का नेगेटिव रिस्पॉन्स था तो हमने दोनों के नेगेटिव रिस्पॉन्स को इस सेंटेंस में कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, ask students to underline the conjunctions in the following sentences. अब देखो यहाँ पे टी और कॉफी और हो गया इसमें, तो सेकंड वाला है she is nice but proud, nice but, अब बट अपोजिट, अ, दो अपोजिट जो है आइडियाज को कनेक्ट कर रहा है। He loves cakes and pastries, तो यहाँ पे एंड से केक और पेस्ट्रीज को जोड़ा हुआ है। He fought so I felt his left his company, तो सो कारण दे रहा है, रीजन बता रहा है। अब नेक्स्ट है आपका Seena can join classes if you allow, if condition बता रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट वाली एक्सरसाइज पे, और नेक्स्ट वाली जो एक्सरसाइज है वो है आपकी प्रीपोजिशन बेस्ड, प्रीपोजिशंस, ठीक है। इन, ऑन, अंडर, ये जो आपका पूरा, अ, इसमें दिखाया हुआ है। The doll is dash the sofa, तो ऑन द सोफा दिखाई दे रही है आपकी पिक्चर में, ये रही है यहाँ पे। The ball is on the table, table पर क्या है, बॉल है, ये रखी यहाँ पे। The robot is on the floor, robot का है आपका फ्लोर पर, ये रहा यहाँ पे। The dog is under the table, table के नीचे क्या है, डॉग है, ये रहा। The table lamp is behind the sofa, sofa के पीछे यहाँ पे टेबल लैम्प है। Trophy is placed on shelf, trophy कहाँ रखी हुई है, सेल्फ पर रखी हुई है, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका the vase is lying below wall painting, wall painting के नीचे क्या रखा हुआ है, वॉस रखा हुआ है, ठीक है, ये रहा यहाँ पे। और नेक्स्ट है आपका the doll is between pillow and umbrella, doll जो है एक साइड अम्ब्रेला है और एक साइड पिलो है, उनके बीच में है। तो किसी चीज़ को बीच में शो करने के लिए हम कौन सी प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, बिटवीन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, सबको समझ भी आ गया होगा। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं और नेक्स्ट एक्सरसाइज worksheet नंबर 21 हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। So good bye, have a nice day, bye bye, take care.